विश्वयोग दिवस से पहले दहरदूर में बाबा रामदेव ने लोगों को योग के गुर सिखाए इस मौके पर बाबा रामदेव ने कहा कि योग भारत का सुवभाव है पूरी दुनिया योग को मानने लगी है दरसल 21 जून को विश्वयोग दिवस है जिसकी तैयारिया अभी से शुरू हो गई है दहरदूर में बाबा के योग शिवरों में सैखडों लोग पहुँचे और उन्होंने सुबह सुभा योग भी किया योग हमारी जीवन पद्धती है योग भारत का मूल सुभाव और भारत की मूल संस्कृती है सभाव अध्यात्मम उच्यते साप्रथमा संस्कृते ही विश्योवारा ऐसा योग जो इंडिज्वल हैल्थ से लेकर के वर्ल्ड हैल्थ, वर्ल्ड पीस, वर्ल्ड प्रास्परेटी और वर्ल्ड हार्मनी का एक सश्रक्त माध्यम है एक सो सत्तर देशों के समर्थन से योएनों के अंदर इंटरनेशनल योग डे का प्रस्ताव पारितवाई की जून का और जो योग कंदराओं से लेकर के हिमाले से लेकर के देश के जनजन तक पहुँच चुका था और दुनिया में वह एक व्यापक सम्मान पाचुका था हमारे देश के योगी, कर्मयोगी, राश्टर रिशी, प्रधान मंतरी मोधी जी ने योएनों के अंदर इंटरनेशनल योग डे का प्रस्ताव रख करके इस योग को वैश्विक तोर पर एक मान्यता दिलाई और उससे भारत को गोरव मिला विश्व पटल पर